हेलो स्टूडेंट्स आज इस वीडियो में हम स्पीन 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 स्प्लीटिंग और जिसे हम स्पीन स्पीन कपलिंग कहते हैं उसके बारे में पढ़ेंगे तो यह स्पीन स्पीन कपलिंग या फिर स्प्लीटिंग क्या है तो जब हम हमारा स्पेक्ट्रम निकालते हैं किसी हम multiplates भी कहते हैं उसमें divide हो जाते हैं या फिर split हो जाते हैं और उसी हम spin-spin splitting कहते हैं तो पहले हम spin-spin splitting के कुछ important points देखते हैं तो यहाँ n plus 1 का rule apply किया जाता है आप याद रखें बहुत सारे जो reference book है हमारे उसमें n plus 1 rule दिया जाता है वहाँ spin-spin splitting ऐसा कहीं भी लिखा नहीं होता जस्ट वहाँ लिखा होता है n plus 1 rule तो आपको वहाँ समझना है कि वो जो n plus 1 का rule है वो spin-spin splitting के लिए ही है अब यहाँ जो n present है वो n है number of protons present on adjacent carbon इसका बतलब है कि हमारे पास जो का proton से उसके उस carbon के adjacent carbon पर कितने protons present है वो हमें देखने है तो इसके लिए हमने एक यहाँ example लिया है आपको समझाए यह तो यहाँ देखें इस carbon पर 3 protons है अब यह 3 protons सेम chemical environment में present है तो इन्हें हम A कहेंगे और इन protons को हम B कहेंगे अब इनका chemical environment different क्यों है यह पहले समझिए अब देखें यह इस carbon पर Bromine Group Attach है तो यह Bromine Group क्या करता है इन protons के chemical shift के values को या फिर chemical environment को affect करता है उस तरह यह इस carbon पर कोई भी Bromine Group की या फिर कोई भी electron withdrawing Group present नहीं है तो इसके जो protons है उन पर इस BR का कोई भी effect नहीं होता या फिर ऐसा BR group या कोई इस carbon पर नहीं है इस वज़े से इनका chemical environment इनसे different हो जाता है और इसे हम A कहते हैं तो यह दो different chemical environment के proton है इनकी chemical shift की values भी different होती है तो अब यहाँ देखिए इन्हें हम A और B कहा तो अब अगर हम A के protons के लिए peak या फिर splitting देखते है peak की तो उसकी splitting depend होती है उसके adjacent protons पर protons का peak कितने multiplates में split होगा यह decide करते हैं उसके adjacent carbon पे कितने protons present है अब यहाँ two protons है तो यहाँ हो जाएगा N plus 1 यहाँ हमें हमरा एक single peak यहाँ three multiplates में split होगा इस तरह splitting इकालते हैं उसके लिए यह N plus 1 का rule है आगे देखिए non equivalent protons shows spin spin coupling that is that proton present in different chemical environment इसका मतलब है कि वो जो proton है उनका chemical environment different होना चाहिए जैसे कि हमने यहाँ देखा उसी के साथ साथ वो non equivalent होने चाहिए non equivalent का ही मतलब है वो एक दूसरे से different होने चाहिए वो same नहीं होने चाहिए इसलिए वार different chemical environment कहा गया है अब equivalent proton कौन से होते हैं यह देखिए अगर यहाँ BR के जगह कोई proton present होता तो इन्हें हम equivalent proton कहते हैं और यह जो equivalent proton है वो कभी भी coupling show नहीं करते हैं क्योंकि इनका chemical environment same है तो यह same peak देगी same peak मिलेगा इस वज़े से splitting show नहीं करते हैं अब यह chemical environment different है यह दो types के proton से इस वज़े से यह coupling show करते हैं आगे का point देखिए chemical shift values does not change अगर हमारा एक single peak small multiplates में divide हो रहा है तो वहाँ हमारी chemical shift की values affect नहीं होती हमारी chemical shift की values as it is रहती है highly different chemical environment protons does not coupled इसका मतलब है जिन protons का chemical environment highly different मतलब हमारे जो proton से उनसे बहुत ज्यादा different है वो peak show नहीं करते हैं वो coupling show नहीं करते वो कैसे जिसकी NH, OH, SH यह जो proton है वो coupling में parts नहीं लेते हैं वो splitting show नहीं करते peak की जो splitting है उन्हें हम picklets या फिर multiplets कहते हैं यह बात याद रखे इन्हें हैं multiplets या फिर picklets कहा जाता है अगर हमें 1 picklet मिले हैं तो हम उसे singlet कहते हैं अगर हमें 2 picks मिल रहे हैं तो उसे हम double let कहते हैं 3 picks को triplet 4 picks को quartet और 5 picks को quintet याद रखिए अगर हमें ऐसा एक ही पिक मिल रहा है तो उसे हम क्या कहेंगे सिंगलेट अगर हमें इस तरह डबल मिल रहा है तो डबलेट अगर थ्री मिल रहा है इस तरह तो उन्हें ट्रिपलेट और फोर मिल रहा है तो उन्हें हम क्वाल्टेट कहेंगे इस से इस तरह ही फ